Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। जिन लोगों का भी SSC CHSL 2020 का एग्ज़ाम बाकी है उन लोगों के लिए स्पोर्ट्स न्यूज़ के रिगार्डिंग यहाँ पर वीडियो है, जिसमें 25 प्लस ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि डायरेक्ट आपके एग्जाम में आ सकता है। ठीक है, इससे पहले जब एग्जाम होने से पहले जब मैंने आपको स्पोर्ट्स न्यूज़ का Current Affairs करवाया था, उससे डायरेक्ट क्वेश्चंस जो है तीन चार क्वेश्चंस स्पोर्ट्स न्यूज़ के वहाँ पर आ गए हैं। ठीक है, हिमा दास वाला क्वेश्चन था, महेंद्र सिंह धोनी वाला क्वेश्चन था, ठीक है, एक और क्वेश्चन था मुझे इस वक्त याद नहीं है। तो मैं क्वेश्चंस के रेंज को देखकर समझ गया कि वहाँ पर जो आपके सामने क्वेश्चंस मैंने करवाया था वो सेवेंटी से एट्टी क्वेश्चंस था। ठीक है, अगर आपने नहीं देखा है तो वो वाला वीडियो आप देख लेंगे। ठीक है, नीचे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दूँगा। और रेंज समझ में आने के बाद जो है स्पोर्ट्स न्यूज़ का वहाँ से 25 प्लस ऐसा क्वेश्चंस कलेक्ट किए हैं जो कि आपके नेक्स्ट एग्जाम में पूछ सकता है। ठीक है, क्या क्या है वो देख लेते हैं हम लोग। तो राधा कृष्णन नायर जो हैं वो अपॉइंटेड हुए हैं as the chief coach of athlete athletics by A F I. A F I का फुल फॉर्म क्या होता है? Athletics federation of India. तो ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। कतर जो है, कतर ये होस्ट कर रहा है आपका 2030 का एशियन गेम्स। 2034 का कौन एडिशन करेगा? वो करेगा Saudi Arabia. Okay, sports ministry ने जो है अप्रूव किया है चार ऐसे इंडिजिनस गेम को जो कि पार्ट बनने वाला है खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 का। ठीक है, हरियाणा में हो रहा है ये गेम। और इस वो फोर ऐसे कौन से गेम है? गटका यहाँ पर हो गया, कलारी पैतू, थांगता, उसके बाद माला खाम्बा जो है, यहाँ पर चार ऐसे गेम हैं जिसको इंक्लूड किया गया। तो हो सकता है कि आपसे पूछ सकता है ऑप्शंस देकर। नेक्स्ट है Bhavani Devi. Bhavani Devi first ever Indian है जिन्होंने क्वालिफाई किया है ओलंपिक्स के लिए। ठीक है, इंडियन फेंसर है जिन्होंने क्वालिफाई किया है ओलंपिक्स के लिए। तो पूछ सकता है क्वेश्चन कि Bhavani Devi is related to which sports, तो क्या होना चाहिए जवाब? फेंसर आपका करेक्ट आंसर होता है। नेक्स्ट है कि second Khelo India university game 2021 ये कहाँ होगा, कौन होस्ट करने वाला है? कर्नाटक। अब ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्यों है? क्योंकि पिछले साल first edition Khelo India university game का पूछा गया था। ठीक है, खेलो इंडिया गेम का भी पूछा गया था। मिताली राज फर्स्ट ऐसी वुमेन क्रिकेटर हैं जिन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट में दस हज़ार रन बना लिया है। इंपॉर्टेंट है, देखिए यही वाला जो कंटेंट था जिससे क्वेश्चन आया था कि ICC spirit of cricket award of decade को किसको मिला है? महेंद्र सिंह धोनी को मिला है। ठीक है, ये चीज़ मैंने आपको पहले करवा रखा है। अब हो सकता है कि नेक्स्ट शिफ्ट में यहाँ से क्वेश्चन निकल कर सामने आ जाए तो इसको आप देख लेंगे। ठीक है, मेरे को तो ये लगता है कि सर गारफील्ड सोबर्स अवार्ड पूछ सक, पूछ सकता है, विराट कोहली यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। ओडीआई पूछ सकता है विराट कोहली, यहाँ ओडीआई में भी होगा कि ICC men's ODI cricketer of the decade कौन है, तो विराट कोहली। तो यहाँ पर क्रिकेटर भी हैं, बॉलर भी हैं। ठीक है, टी ट्वेंटी वाले भी हैं, सबका नाम अच्छे से देख लेंगे। नेक्स्ट है आपका कि ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 किन दो लो-, लोगों ने जीता है। फीमेल में जीती हैं कौन? नोआमी ओसाका, और मेल में जीते हैं नोवाक जोकोविच। देखिए ये भी क्वेश्चन डायरेक्ट उस कंटेंट से एग्जाम में क्वेश्चन आया था कि स्टार स्प्रिंटर हिमा दास जो हैं वो अपॉइंटेड हुई हैं deputy superintendent of police by the Assam government. ठीक है, ये भी क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन उस वक्त मैंने बोला भी था कि ये क्वेश्चन आएगा, ये SSC CRACKERS ने आउट कर दिया। देखिए क्वेश्चन आया, इसीलिए मैं हमेशा बोलता हूँ कि बात को सीरियसली लिया कीजिए। ओके, नेक्स्ट है प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद। अब ये इंपॉर्टेंट है, अब मे भी कहीं ये पूछ दे, ठीक है, कि प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने अभी हाल में ही इनाग्रेट किया है कि न्यूली जो है नया स्टेडियम, इसका नाम चेंज हुआ है। ठीक है, मोटेरा क्रिकेट स्टेडियम जो कि अहमदाबाद में है, उसका नया नाम क्या है? नरेंद्र मोदी स्टेडियम। श्रीलंका जो है वो होस्ट करने वाला है एशिया कप 2021 का। ठीक है, देखिए पहले महेंद्र सिंह धोनी का जो है एक रिकॉर्ड था, क्या रिकॉर्ड था कि सबसे ज़्यादा जो है वो डिसमिसल किए हुए हैं विकेट के पीछे, उनका रिकॉर्ड तोड़ दिया है किसने? तो एलिसा हेले ने, most dismissal by wicket keeper. ठीक है, नेक्स्ट है राफेल नडाल। राफेल नडाल ने हरा दिया है किसको? नोवाक जोकोविच को, और जीत लिया है फ्रेंच ओपन टाइटल 2020 का। इंपॉर्टेंट है, फ्रेंच ओपन, ऑस्ट्रेलियन ओपन, इससे क्वेश्चन आते हैं। तो फ्रेंच ओपन टाइटल किसने जीता है? तो राफेल नडाल ने जीता है, और ये उनका थर्टीन्थ फ्रेंच ओपन टाइटल था। ठीक है, और अब तक उनके फुल कैरियर का 20वां ग्रैंड स्लैम टाइटल है। नेक्स्ट है कि इंडियन सिंह राज, जिन्होंने जीत लिया है गोल्ड, किसमें? पारा शूटिंग वर्ल्ड कप 2021 के टूर्नामेंट में। ओके, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है गर्ल गैंग। गर्ल गैंग एक ट्रैक है जिसको जो है न्यूजीलैंड के सिंगर जीन विगमोर ने जो है इसको ट्रैक किया है, मतलब गाया है। Has been announced as the official song of the 2022 ICC Women's World Cup. ICC Women's World Cup 2022 का जो हो रहा है उसके लिए ऑफिशियल सॉन्ग जो है वो लॉन्च हुआ है। तो क्वेश्चन पूछ सकता है वो ट्रैक कौन सा है, तो गर्ल गैंग है उस ट्रैक का नाम, और कौन सिंगर है, तो देखिए जी फॉर जीन भी आप कर सकते हैं और यहाँ पर जी फॉर गर्ल गैंग भी कर सकते हैं। ठीक है, तो इससे बस आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने अनाउंस किया है कि बैजू जो है वो उसका ग्लोबल पार्टनर रहेगा 2023 तक। ठीक है, नेक्स्ट है क्रिस मॉरिसन जो है ये कॉस्टलियर प्लेयर हैं, सबसे ज़्यादा कॉस्टली प्लेयर हैं ये आईपीएल जो होने वाला है उसके ऑक्शन में, और ये राजस्थान रॉयल की तरफ से खेलने वाले हैं। ठीक है, Chris Morrison, sorry, Chris Morris becomes costliest ever player at IPL auction for Rajasthan Royal. Second India winter game जो है इसका सेकेंड एडिशन स्टार्ट होने वाला है गुलमर्ग में। इनफैक्ट ये हो चुका होगा, पहले का करंट अफेयर्स है। नेक्स्ट है Goa's 14 years old Leon man, man, Mendonca, ठीक है, Mendonca, yes, Mendonca becomes India sixty seventh grand master.
ठीक है, नेक्स्ट है आपका ऑस्ट्रेलिया के जो है क्लेयर पोलोसाक, ये became the first female match official to officiate a men's test match when she took up the fourth umpire's role in the third test between Australia and India. और नेशनल आइस हॉकी चैंपियनशिप ये किसने जीता है? तो आईटीबीपी ने जीता है। ठीक है, नेक्स्ट है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, ये इंपॉर्टेंट है, इससे एक क्वेश्चन जो है पूछा जा सकता है, अभी तक तो नहीं आया है लेकिन नेक्स्ट शिफ्ट में पूछा जा सकता है। द्रोणाचार्य अवार्ड भी इंपॉर्टेंट है, तो ये भी जो है आप इसको याद कर लेंगे। ठीक है गाइस, तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपको रात में मैं ऐसे top hundred plus one liner questions provide करने वाला हूँ करंट अफेयर्स का, ठीक है, जिसमें हर चीज़ कवर, कवर करेंगे उसमें। ठीक है, तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नेक्स्ट शिफ्ट वाले वो डेफिनेटली उसको पढ़ के जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.